है गाईस असलाम वाल आईगूं वेलकाम बेक टू माई चैनल आज मैं आप लोगों के लिए लिए कराई हुए एक रेसेपी जो है चाना फ्राइ रेसेपी तो गाईस वीडियो को लाज तक जुरूर देखिएगा एन उसकी साथ साथ आगार आप मेरे चैनल पर नई हो तो चै किसाथ से लिए ऑणियोन हाल्दी पाउडर चीरा परदुनिया पाउडर चीरा नमग मिरसी एन मिरसी पाउडर एन उसकी साथ साथ चाना जो हमने राद पर भिगा कर राखा था तो गाईस आप हम सबसे पहले एक अड़ाई को राख देंगे गेस की उपर एन उसमें डाल द तरह देखेंगे हरी मीड्स, ट्राइ मीड्स और ओनियों और इसको हम एक से दो मिनिट के लिए वेसे ही फ्राइ करते रहेंगे जब तक ब्राउन कलर ना जाय तब तक के लिए अब हम इसमें एट करने वाले हैं मसाला बगरा देखें हमने एट करती है और इसको भी हम एसे ही फ्राइ करते रहेंगे 20 सेकेंड के लिए और उसके बाद हम डाल देंगे चाना देखें हमने डाल दी है अब हम इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे एड़ गाइज अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसको 2 से 3 मिनिट के लिए वेशे ही शोर देंगे एड़ गाइज 2 से 3 मिनिट बाद आप लोग देख सकते हो इसका जो कालर है उसमें चैंजेस आ गई है तो गाइज आप हम इसमें एट करने वाले हैं वाटर and guys water add करने के बाद हम इसको 10-15 मिनिट के लिए ढखकन लगा कर वैसे ही जोर देंगे and guys 10-15 मिनिट बाद आप लोग देख सकते हो चाना बिलकुल रेडी होने ही वाला है तो guys आप हम इस चाने में डलने वाले हैं गरम मसाला and guys करम मसाला डलने के बाद हम इन सभी को अच्छी तरह से mix करेंगे and guys mix करने के बाद हम इसको फिर से ढखकन लगा के 2-3 मिनिट के लिए वैसे ही सोर देंगे and guys 2-3 मिनिट बाद आप लोग देख सकते हो चाना बिलकुल रेडी हो गई है and guys देखिए इसका कालर भी बहुत ही अच्छी आ गई है तो guys आप हम इस चाने को एक प्लेट में डल कर अपलोगों को दिखाती हो तो guys आज की वीडियो बस इतना ही था वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्षन में जरूर बतायेगा and उसकी साथ साथ ये भी बतायेगा की में नेक्स्ट रेसेपी कौनसा बनाओ तो guys अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजेगा ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजेगा कमेंट कीजेगा and guys उसकी साथ साथ मेरी चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिजेगा thank you for watching this video